Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम एस्ट्रोनॉमी की क्लास थर्ड करने वाले हैं। इससे पहले ऑलरेडी क्लास टू हम कर चुके हैं, जिसमें हमने फॉर्मेशन ऑफ गैलेक्सी यानी कि गैलेक्सी जो है आकाशगंगा, उसका गठन किस प्रकार से होता है उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में काफ़ी सारे टॉपिक्स पे हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि तारामंडल क्या होता है, ध्रुव तारा हम किसे कहते हैं, लघु सप्तऋषि क्या होता है, वृहद सप्तऋषि किसे कहते हैं, मृग तारा क्या होता है, साईरस तारा किसे कहते हैं, नक्षत्र क्या होते हैं और ब्रहमांड की उत्त्पति का सिधांत क्या है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है, होपफुली आपको समझ आएगा। एक एक करके हम सबके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए friends, without wasting any time आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे सूर्य के पास वाले तारों के समूह को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, ये है सूर्य। तो सूर्य जो है उसका अपना जो जहाँ पर अर्थ हमारी ऑर्बिट में घूमती है उसे क्या कहते हैं, सौरमंडल, ठीक है। तो सूर्य के जो पास तारों का समूह है, तो ये है सूर्य के पास वाले तारों का समूह, आप देख सकते हैं Group of Stars. तो फ्रेंड्स, जो Group of Stars सूर्य के पास हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, सूर्य के पास वाले तारों के समूह को हम क्या कहते हैं, नक्षत्र कहते हैं। याद रखना है, सूर्य के पास वाले तारों को समूह को क्या कहते हैं, नक्षत्र कहते हैं। और फ्रेंड्स, सूर्य से जो थोड़ी दूर तारों के समूह हैं, आप ये देख सकते हैं ये थोड़ा दूर है सूर्य से। तो सूर्य से जो थोड़ी दूरी पर तारों के समूह हैं उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम तारामंडल कहते हैं। क्या कहते हैं, तारामंडल कहते हैं। तो याद रखना है, सूर्य से पास जो तारे हैं, तारों का समूह है, उसे नक्षत्र कहा जाता है। वहीं जो सूर्य से थोड़ी दूरी पर तारे हैं, तारों का समूह है, उसे हम तारामंडल कहते हैं। तो फ्रेंड्स, क्या है, दोनों में कोई फर्क नहीं है, दोनों क्या है, Group of Stars ही हैं। ये भी Group of Stars है और जो दूरी पर हैं ये भी ग्रुप और Group of Stars ही हैं। जो करीब है, सूर्य के ज़्यादा करीब है, उस पर क्या है, जो तारों का समूह सूर्य के ज़्यादा करीब है उस पर क्या है, ज़्यादा असर पड़ता है, और जो दूर है उस पर सूर्य का कम असर पड़ता है। तो जो नक्षत्र हैं, ये भी हम कह सकते हैं, नक्षत्र क्या है, सूर्य के पास है, तो नक्षत्रों का जो है सूर्य पर ज़्यादा असर पड़ता है। वहीं अगर हम बात करें तारामंडल की, तो तारामंडल का सूर्य पर कम असर पड़ता है।
तो याद रखना है। वहीं अगर हम बात करें कि नक्षत्र जो है उसकी टोटल संख्या कितनी है, कितने नक्षत्र हैं, तो फ्रेंड्स 27 नक्षत्र हैं टोटल। और फ्रेंड्स भारतीय मनीषियों के अनुसार क्या है, आठवां नक्षत्र अभिजीत भी जो है अज्यूम किया गया है। वैसे अगर हम कॉमनली बात करें तो नक्षत्र कितने हैं, तो 27 नक्षत्र हैं। वहीं अगर हम बात करें फ्रेंड्स तारामंडल की, तो टोटल तारामंडल कितने हैं, तो 89 तारामंडल है। तो आपको संख्या याद रखनी है, नक्षत्र पूछा जाए तो 27 हैं, वहीं तारामंडल पूछा जाए तो 89 है। वहीं बात करते हैं फ्रेंड्स, जो सूर्य है वो एक महीने में कितने नक्षत्रों को पार करता है। तो फ्रेंड जो ये सूर्य है ये तो घूम रहा है, ठीक है, तो ये एक महीने में कितने नक्षत्रों को पार करता है, तो 2.25 नक्षत्रों को पार करता है एक महीने में। तो फ्रेंड्स वहीं अगर हम बात करें कि जो ये सूर्य है वो एक साल में कितने नक्षत्रों को पार करेगा, तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें सूर्य एक साल में कितने नक्षत्रों को पार करेगा, तो 12 इंटू टू पॉइंट टू फाइव यानी कि टोटल 27 नक्षत्रों को पार करेगा सूर्य एक साल में। तो याद रखना है एक महीने में सूर्य कितने नक्षत्रों को पार करता है, 2.25। वहीं एक साल की बात करें तो 27 नक्षत्रों को पार करता है सूर्य। वही नक्षत्रों की संख्या मैंने आपको कितनी बताई, तो नक्षत्रों की संख्या भी कितनी है, 27 है। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो तारामंडल है वो सूर्य से दूरी पर है, ठीक है, तो सूर्य से दूरी पर होने के कारण इसे क्या कहते हैं, इसे तारामंडल कहते हैं। तो फ्रेंड्स कोई भी चीज़ जब दूरी पर चली जाती है तो हल्की फुल्की वो किसी चीज़ की आकृति लेने लगती है। क्या होता है जब हम किसी चीज़ को पास से देखते हैं तो हमें इतना आइडिया नहीं लगता है, लेकिन कोई भी चीज़ अगर हम दूर से देखते हैं तो उसकी हमें कुछ ना कुछ शेप दिखाई देती है। वैसे ही तारामंडल भी क्या है, अलग-अलग आकृति का दिखने लगता है, क्योंकि फ्रेंड्स तारामंडल क्या है, सूर्य से काफ़ी दूरी पर है। तो तारामंडल में भी जो तारों के समूह हैं, जैसे कि ये तारों के समूह है, ये तारों का समूह है, तो इसको अगर हम दूर से देखेंगे तो इसकी क्या है, अलग-अलग शेप्स हमें दिखाई देगी, अलग-अलग आकृति दिखाई दे देने लगेगी, ठीक है। किसी को हम शिकारी की तरह देखने लगते हैं, कोई हमें शिकारी की तरह दिखता है तो उसका नाम हमने क्या रख दिया, Orion स्टार, ठीक है। वैसे ही कोई हमें जो है तारों का समूह सात चम्मचों की तरह दिखता है, उसका नाम हमने सप्तऋषि रख दिया। कोई छोटे सात तारों के समूह का हमने क्या रख दिया, लघु सप्तऋषि रख दिया। तो वैसे ही फ्रेंड्स एक एक करके हम बात करेंगे कि क्या है ओरियन स्टार, क्या है सप्तऋषि, क्या है पोलर स्टार। आइए एक एक करके बात करते हैं। एक बार मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ। सूर्य जो है, सूर्य के पास जो तारों का समूह है, Group of Stars है, इसे नक्षत्र कहते हैं। नक्षत्र टोटल कितने होते हैं, 27। और सूर्य से जो दूरी पर Group of Stars है, तारों का समूह है, उसे हम तारामंडल कहते हैं। और ये कितने हैं, तो ये हैं 89। चलिए एक एक करके तारामंडल के बारे में बात करते हैं। उससे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि नक्षत्र जो है, नक्षत्रों के कुछ नाम मैं आपको बता देती हूँ। नक्षत्रों के कुछ नाम क्या है, चित्रा है, हस्त है, विशाखा है, श्रवण है, घनिष्ठा है, माघा है, आर्द्रा है, अनुराधा है, रोहिणी आदि क्या है, कुछ प्रमुख नक्षत्र हैं। वैसे टोटल कितने हैं, 27 है, लेकिन 27 में से कुछ एक के मैंने आपको नाम बता दिए। वो कौन-कौन से थे, चित्रा फर्स्ट है, सेकंड नंबर पर है हस्त, वैसे आप नाम सुन लीजिए आपको पता चल जाएगा। विशाखा है, ठीक है, विशाखा के बाद क्या है, श्रवण है, श्रवण है, फिर क्या है, घनिष्ठा है, माघा है, आर्द्रा है, अनुराधा है और रोहिणी, ये कुछ एक नक्षत्र हैं। चलिए आगे हम कुछ बात करते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पर। अब हमने बात की तारामंडल, तो तारामंडल मैंने आपको क्या बताया कि कुछ दूरी पर सूर्य से काफ़ी दूर है तारामंडल, ठीक है। तो इस प्रकार से तारों के समूह अलग-अलग हैं, ठीक है। दूरी पर क्या होता है, ये अलग-अलग आकृति में हमें दिखाई देते हैं। वैसे ही इसमें से क्या है, ओरियन स्टार है, ठीक है। ओरियन स्टार की आप इमेज देख सकते हैं, ये है ओरियन स्टार। ओरियन स्टार को हम क्या कहते हैं, Hunter star भी कहते हैं, क्योंकि क्या है, दूर से ये एक शिकारी की तरह दिखता है। आप ये इमेज देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये इमेज जो है दूर से ली गई है, तो ये आप देख सकते हैं, ये ऐसा लग रहा है कि शिकारी ने क्या है, धनुष बाण अपने हाथों में लिया हुआ है। तो इसे हम क्या कहते हैं, ओरियन स्टार भी कहते हैं, मृग तारा भी कहते हैं और Hunter star भी कहते हैं। ये फ्रेंड्स, ये जो पॉइंट है इसे ओरियन बेल्ट कहा जाता है। और फ्रेंड्स ओरियन बेल्ट के बिल्कुल सामने कौन सा तारा है, तो साईरस तारा है ओरियन बेल्ट के बिल्कुल सामने, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, कुछ एक क्वेश्चन जो हैं डिस्कस करते हैं ओरियन स्टार, Hunter star या फिर मृग तारे से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन है कि Hunter star के पास कौन सा तारा पाया जाता है? तो मैंने आपको बताया Hunter star के सामने जो है साईरस तारा पाया जाता है। साईरस तारे को क्या कहते हैं? Day Star भी कहते हैं और यह सबसे चमकीला तारा है, ठीक है। और फ्रेंड्स इसे Orion के माध्यम से खोजा जाता है, ठीक है। अगर आपको साईरस स्टार ढूंढना है तो सबसे पहले आपको क्या है, Orion स्टार ढूंढना पड़ेगा और ओरियन बेल्ट के बिल्कुल सामने होता है साईरस स्टार। और सबसे चमकीला तारा भी किसे कहते हैं? साईरस स्टार को ही कहते हैं। Hunter star को और क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स Hunter star को और क्या कहते हैं? हंटर यानी कि शिकारी, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि ये दूर से कैसा दिखता है, शिकारी की तरह दिखता है। तो इसके और क्या क्या नाम है? तो इसे Orion स्टार या फिर मृग तारा भी कहा जाता है। थर्ड क्वेश्चन है सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो फ्रेंड्स सबसे चमकीला तारा यानी कि साईरस तारा है, Day Star है, ठीक है। और Day Star को हम कैसे ढूंढते हैं? तो इसे Orion स्टार की हेल्प से ढूंढा जाता है। अब बात करते हैं ओरियन बेल्ट के सामने कौन सा तारा होता है। तो फोर्थ क्वेश्चन है ओरियन बेल्ट, मैंने आपको बताया था ओरियन बेल्ट क्या है, ये ओरियन बेल्ट इसे कहते हैं। तो ओरियन बेल्ट के बिल्कुल सामने कौन सा तारा? तो साईरस तारा होता है। तो याद रखना है, हमने ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए Orion स्टार के बारे में। Hunter star भी जिसे कहते हैं, ये शिकारी की तरह दिखता है, इसे मृग तारा भी कहते हैं। इसके बीच के तारों की अधिक संख्या है जिससे दक्षिण पश्चिम में साईरस तारा होता है, ठीक है। तो इसके दक्षिण पश्चिम की दिशा में ही साईरस तारा होता है और इसके जो बीच में तारों की संख्या अधिक है। ये कुछ पॉइंट्स हैं Orion स्टार से रिलेटेड, तो आपको याद रखना है और क्वेश्चंस भी याद रखने हैं कि Hunter star से रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सप्तऋषि के बारे में, यानी कि Ursa Major and Ursa Minor के बारे में। तो फ्रेंड्स Ursa Major या Ursa minor की अगर हम बात करें तो ये आप इमेज देख सकते हैं। Ursa Major क्या है? Group of सेवन स्टार्स है। तो जो फ्रेंड्स थोड़ा बड़ा होगा उसे क्या कहेंगे? Ursa Major यानी कि वृहद सप्तऋषि। जो थोड़ा छोटा होगा, जिसकी शेप थोड़ी छोटी होगी, यहाँ पे एग्जैक्टली दिख रहा है ये छोटा वाला है, तो इसे हम कहेंगे Ursa minor यानी कि लघु सप्तऋषि। और फ्रेंड्स ये शेप में थोड़ा बड़ा होता है तो इसे हम Ursa Major कहते हैं यानी कि वृहद सप्तऋषि। तो फ्रेंड्स क्या है Ursa Major की जो ये है इसकी बैक साइड, तो इसके पिछली तरफ और Ursa minor के बिल्कुल सामने कौन सा तारा पाया जाता है? तो ध्रुव तारा पाया जाता है।
वृहद सप्तऋषि के पिछले तरफ और लघु सप्तऋषि के बिल्कुल सामने। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जो लघु सप्तऋषि के सामने और वृहद सप्तऋषि के पीछे कौन सा तारा पाया जाता है, तो ध्रुव तारा पाया जाता है। तो फ्रेंड्स ये है सप्तऋषि। आइए सप्तऋषि से क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको भी हम एक-एक करके डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, Ursa Major के पीछे और Ursa minor के सामने कौन सा तारा होता है, डिस्कस भी कर चुके हैं हम, ध्रुव तारा। ध्रुव तारा इसे हम Poller Star, पोल स्टार या फिर नॉर्थ स्टार भी कहते हैं, ठीक है, याद रखना है। ध्रुव तारे को और क्या-क्या कह सकते हैं, पोलर स्टार भी कहते हैं, नॉर्थ स्टार भी कहते हैं, क्योंकि ये हमेशा नॉर्थ दिशा में होता है, हमेशा उत्तर दिशा में होता है ध्रुव तारा। सात तारों के समूह को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स सप्तऋषि कहा जाता है सात तारों के समूह को। तो फ्रेंड्स वृहद सप्तऋषि हो या फिर लघ-, लघु सप्तऋषि, तो ये क्या है, ग्रुप ऑफ सेवन स्टार्स है। तो group of seven stars is known as Ursa Major या फिर Ursa minor. सप्तऋषि कितने होते हैं? तो फ्रेंड्स दो होते हैं सप्तऋषि। कौन-कौन से? लघु सप्तऋषि एंड वृहद सप्तऋषि, Ursa Major या फिर Ursa minor. अब कहते हैं कि सप्तऋषि में कितने तारों की संख्या होती है। सप्तऋषि में तारों की संख्या कितनी है? तो सात है सप्तऋषि में तारों की संख्या। सप्तऋषि के पास कौन सा तारा होता है? तो सप्तऋषि के बैक साइड पे अगर मैं कहूँ, Ursa Major के बैक साइड या फिर Ursa माइनर के फ्रंट साइड पर होता है ध्रुव तारा। आप इमेज में भी देख सकते हैं। तो ध्रुव तारा होता है सप्तऋषि के पास। अब बात करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की। तो ध्रुव तारा हमेशा कौन सी दिशा में होता है? तो उत्तर दिशा में होता है ध्रुव तारा, नॉर्थ स्टार भी जिसे कहते हैं, ठीक है। तो दिशा देखने का काम कौन सा तारा करता है? तो फ्रेंड्स दिशा देखने का काम भी कौन सा तारा करता है? ध्रुव तारा करता है, क्योंकि हमें पता है कि ध्रुव तारा कौन सी दिशा में होगा, हमेशा उत्तर दिशा में होगा। तो उससे हम दिशा का भी पता लगा सकते हैं कि कौन सी दिशा में है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कुछ एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस और। हमसे सबसे नज़दीकी तारा कौन सा है? तो फ्रेंड्स हमसे सबसे नज़दीकी तारा है सूर्य, ठीक है। मैंने आपको बताया था तारे क्या होते हैं, जिसकी अपनी ऊष्मा या अपना प्रकाश होता है। तो सूर्य भी क्या है, उसके पास अपनी ऊष्मा और अपना प्रकाश है, इसलिए सूर्य भी एक तारा है। तो हमसे सबसे नज़दीकी तारा कौन सा हुआ? सूर्य। सूर्य के पास जो तारों का समूह है उसे क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स सूर्य के जो पास तारों का समूह है उसे नक्षत्र कहते हैं, ठीक है।
अब बात करेंगे कि सूर्य से दूर तारों के समूह को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स, सूर्य से दूरी पर जो Group of Stars है, तारों का समूह है, उसे क्या कहते हैं? तारामंडल कहते हैं। फ्रेंड्स, सूर्य के अपने परिवार को क्या कहते हैं? तो सूर्य का ये अपना परिवार है, ठीक है, जो उसके आसपास घूमता है, ये सूर्य का अपना परिवार है, तो उसे सौर मंडल कहते हैं। आप इमेज में देख सकते हैं, ये है सौर मंडल। और सौर मंडल में क्या होते हैं फ्रेंड्स? तो सौर मंडल में होते हैं ग्रह, ठीक है। और ग्रह कितने होते हैं? तो ग्रह होते हैं आठ, ठीक है। याद रखना है, सूर्य के अपने परिवार को सौर मंडल कहते हैं। सौर मंडल में ग्रह पाए जाते हैं और ग्रह कितने होते हैं? आठ होते हैं ग्रह, ठीक है। तो हमने ग्रहों की बात कर ली, नक्षत्रों की बात कर ली, तारामंडल की बात कर ली। आइए कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कशन करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करने वाले हैं ब्रहमांड की उत्पत्ति का सिद्धांत, यानी कि theory of the origin of universe, ठीक है, सुपर क्रंच या सुपर क्लस्टर। आइए बात करते हैं इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि ब्रहमांड की उत्पत्ति, तो फ्रेंड्स आज से क्या है, बेल्जियम के जो पादरी थे जॉर्ज लेमेंतर, उन्होंने क्या सिद्धांत दिया? उन्होंने बिग बैंग थ्योरी दी। उनके अनुसार क्या है, बिग बैंग थ्योरी के अनुसार क्या है, या फिर जॉर्ज लेमेंतर की जो थ्योरी है इसके अनुसार क्या है कि पंद्रह मिलियन साल पहले, पंद्रह बिलियन वर्ष पहले क्या है, एक ब्लैक होल टाइप का एक पदार्थ था, ठीक है, जिसका घनत्व क्या था, ब्लैक होल से भी ज़्यादा था, ठीक है फ्रेंड, ध्यान से सुनना, ब्रहमांड की उत्पत्ति, ठीक है, कैसे हुई ब्रहमांड की उत्पत्ति। तो फ्रेंड्स, बेल्जियम के पादरी जॉर्ज लेमेंतर के अनुसार क्या है कि आज से लगभग पंद्रह बिलियन साल पहले ब्लैक होल टाइप का ही एक पदार्थ था जिसका घनत्व क्या था, ब्लैक होल से भी ज़्यादा था। किसी कारण से क्या हुआ, उसमें विस्फोट हो गया, उसमें ब्लास्ट हो गया और कई छोटे-छोटे टुकड़ों में वो बट गया, ठीक है। वही उसके छोटे-छोटे टुकड़े क्या है, आकाश गंगा कहलाते हैं, ठीक है। ये अकॉर्डिंग टू जॉर्ज लेमेंथर है, ठीक है। इसी को हम गैलेक्सी कहते हैं। और इसके कितने टुकड़े हुए, तो इसके सौ अरब टुकड़े हुए। याद रखना क्या था, पंद्रह बिलियन साल पहले ब्लैक होल जैसा ही एक पदार्थ था, इसका विस्फोट हुआ। विस्फोट होने के कारण क्या है, उसके छोटे-छोटे टुकड़े हुए जिसे हमने आकाशगंगा कहा। और कितने टुकड़े हुए, सौ अरब टुकड़े हुए, इसी को ही आकाशगंगा कहा जाता है। और ये जो ब्लास्ट हुआ था इसे हम क्या कहते हैं, बिग बैंग थ्योरी इसे कहते हैं। और जिस दिन यह वापस से इकट्ठा हो जाएगा, उसे हम कहेंगे सुपर क्रंच। तो याद रखना है फ्रेंड्स ये थ्योरी क्या है। तो फ्रेंड्स इसी विस्फोट के बाद क्या है, स्पेस का निर्माण हुआ था, समय की गणना का प्रारंभ हुआ था, ठीक है। कण आपस में क्या है, इकट्ठे होकर तारों का निर्माण किया उन्होंने और कई तारे मिलकर क्या हुए, आकाश गंगा बन गई, ठीक है। आकाश गंगा बन गई। उसके बाद क्या है, तीन आकाश गंगा को अगर हम मिलाते हैं, ये मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में भी बताया था जब हमने आकाश गंगा के गठन का निर्माण जो है उसके बारे में पढ़ा था। तो कई तारे मिलकर क्या है, आकाश गंगा का निर्माण करते हैं, ठीक है। और तीन आकाश गंगा को अगर हम एक साथ मिलाएं तो उसे सुपर क्लस्टर कहा जाता है, ठीक है। कई सुपर क्लस्टर मिलाकर क्या बनाते हैं, ब्रह्मांड बनाते हैं। वहीं क्या हुआ फ्रेंड्स, हब्बल नामक वैज्ञानिक ने बताया कि ये ब्रह्मांड जो है विस्तारित हो रहा है, ठीक है, ये फैल रहा है, ठीक है, बाहर की तरफ जो है फैल रहा है ये। उससे क्या हुआ, जो ये ब्रह्मांड है, हब्बल ने कहा, क्या कहा कि जो ब्रह्मांड है वो फैल रहा है और अंतरिक्ष में छोटे-छोटे जो है छोटे छोड़े गए जो है हब्स नामक दूरदर्शी से इसे विस्तार का पता चलता है। उन्होंने आकाशगंगा के बीच बढ़ रही दूरी का भी आधार पर सिद्ध किया है, इसी आधार पर सिद्ध किया है हब्बल ने कि जो हमारा ब्रह्मांड है ये क्या है, फैल रहा है, कोई शक्ति है फ्रेंड्स जो इसे क्या है, ये फैल रहा है, ठीक है, फैलता जा रहा है, फैलता जा रहा है, ठीक है। तो विद्वानों का मानना है कि ब्रह्मांड को विस्तृत करके कोई शक्ति है जो कि इसे खींच रही है। अतः क्या है, जब ये शक्ति समाप्त होगी तो ब्रह्मांड जो है दोबारा क्या है, सिकुड़ जाएगा, ठीक है। तो वो जो ब्लैक होल था जिसके छींटे पड़े थे, जिससे आकाशगंगा का निर्माण हुआ, अभी तो क्या है वो बाहर की तरफ फैल रहा है, ठीक है, कोई शक्ति है जो इसे खींच रही है। लेकिन ये भी मानना है कि जब ये शक्ति खत्म हो जाएगी तो ये वापस से क्या है, सिकुड़ना शुरू हो जाएगा और सिकुड़ कर क्या है, ये अपने जो पहले की शेप है वो ले लेगा और उसे क्या कहते हैं, उसे सुपर क्रंच कहा जाएगा, ठीक है। तो याद रखना है सुपर क्लस्टर क्या था, सुपर क्लस्टर था आकाश गंगा के जो हमने तीन समूह को बनाया वो था सुपर क्लस्टर। लेकिन सुपर क्रंच क्या होगा, सुपर क्रंच होगा जब वापस से वो जो ब्लैक होल जैसा पदार्थ था वो अपनी शेप ले लेगा, जब वो सिकुड़ना शुरू हो जाएगा तो उसे सुपर क्रंच कहेंगे। तो ये है ब्रह्मांड की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, तो आपको पता चल गया होगा कि 15 बिलियन साल पहले की बात है, ब्लैक होल जैसा पदार्थ था, उसका विस्फोट हुआ, ठीक है। तो वो क्या हुआ, उसके छींटे अलग अलग जगह पर पड़े, जिससे क्या है, आकाश गंगा का निर्माण हुआ। क्या हुआ, कई तारे जो है संकेंद्रित हो गए, इकट्ठे हो गए और इन्हीं तारों के समूह को आकाश गंगा कहा गया। तो फ्रेंड्स होपफुली आपको ये समझ आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरी और वीडियोस देखना चाहते हैं प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे नई नई वीडियोस बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स नई वीडियो में मिलेंगे, नई वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कशन करेंगे। होपफुली फ्रेंड्स आपको ये समझ आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and all the best for your future exams. Thank you दोस्तों।